Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे INSOMNIA के बारे में, मतलब कि सोने में परेशानी होना, नींद ना आना और इसको हम अनिद्रा भी कहते हैं। तो ये होने के कारण क्या होती है, कौन से रीज़न से आपको अच्छे से नींद नहीं आती, उसके लक्षण क्या होते हैं और कैसे ये कंडीशन का हम जो है वो इलाज कर सकते हैं, तो उसके डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ये पर्सन को रात को जो है वो नींद नहीं आ रही है, कि यहाँ पे आप घड़ी में देखो तो रात को जो है वो दो बजे है, फिर भी ये पर्सन को जो है वो नींद नहीं आ रही और उसको सोने में परेशानी हो रही है। फिर दूसरा एक प्रॉब्लम ये होता है कि रात को ज़्यादा देर तक आप जागते हैं, आपको नींद ही नहीं आती। कि यहाँ पे भी आप ये डायग्राम में देखो तो दो बजकर पंद्रह मिनट हुई है रात को और फिर भी ये पर्सन जो है वो जाग रहा है, उसको नींद नहीं आ रही। तो ये प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए, तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ और सब्सक्राइब करिए PHARMAROCKS का चैनल। तो अब समझते हैं INSOMNIA के बारे में कि जिसको हम अनिद्रा भी कहते हैं, और इसमें मेन सिम्टम यह है कि आपको सोने में परेशानी होता है या फिर डिफ़िकल्टी इन स्लीपिंग भी उसको कहा जाता है, या फिर Loss of speep कि आपकी नींद जो है वो काफ़ी डिस्टर्ब हो जाती है, आप अच्छे से सो नहीं पाते। कि यहाँ पे आप देखो कि रात को दो बजकर पंद्रह मिनट हुए फिर भी ये पर्सन जो है वो अच्छे से सो नहीं पाता, सोने में उसको डिफ़िकल्टी होती है, सोने में परेशानी होती है। और ये स्पेशली आपके जो नाइट टाइम स्लीप होती है उसको अफेक्ट करता है। कि जो नॉर्मली हेल्दी पर्सन के लिए हम मानते हैं कि आठ घंटे की जो है वो नींद जो है वो प्रॉपर होनी चाहिए रात में, पर उसके जगह आपकी नींद समझो कि तीन घंटे की ही सिर्फ होती है, चार घंटे की होती है, पाँच घंटे की। तो ऐसे कंडीशन को हम INSOMNIA की कंडीशन में इंक्लूड कर सकते हैं, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि आपकी नींद जो है वो अच्छे से पूरी नहीं होती। तो INSOMNIA के सिम्टम्स क्या होते हैं, तो सबसे पहले आपको डिफ़िकल्टी होती है सोने में कि आपको नींद नहीं आती उस पहले तो, कि आप जो है वो बहुत सारे ट्राई करते हैं बट आपको जो है वो प्रॉपर अच्छी नींद नहीं आती, या फिर थोड़ा सा आप सोते हो फिर अचानक से आपको जो है वो फिर से नींद आपकी उठ जाती है, आप जाग जाते हैं। फिर और रात को समझो कि लेट नाइट नींद आएगी कि लाइक आप रात को तीन बजे समझो कि सोए हैं, पर सुबह क्या होगा कि अर्ली मॉर्निंग आप सात बजे जो है वो उठ जाएंगे या फिर छः बजे उठ जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि सिर्फ इन दोनों के बीच का हम टाइम लिमिट टाइम जो है वो कैलकुलेट करें तो सिर्फ आप चार घंटे के लिए ही सो पाए, मतलब कि जो एटलीस्ट आठ घंटे की नींद होनी चाहिए उसके वजह से सिर्फ आप चार घंटे ही सो पाए। मतलब कि अर्ली आप जो है वो उठ जाते हैं, बहुत जल्दी आप उठ जाते हैं और रात को काफ़ी लेट जो है वो नींद आती है। फिर जो sound sleep हम कहते हैं कि जो गहरी नींद आपको आनी चाहिए प्रॉपर आठ घंटे की, वो नहीं आ पाती, कि जिसको कह सकते हैं कि एब्सेंस ऑफ sound sleep. फिर इसके कारण क्या होगा कि आपके, आपको दिन में जो है वो थकान महसूस होगी, आपको दिन में नींद आएगी और आपका जो रूटीन काम होता है वो डिस्टर्ब होता है। स्पेशली कि आप समझो कि जॉब करते हैं, आप स्टूडेंट लाइफ में हैं या फिर कोई भी आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो वो आप अच्छे से पूरी नहीं कर पाते या फिर आप पूरे दिन जो है वो नींद में रहते हैं और ऐसे कॉम्प्लिकेशंस आपको जो है वो होते हैं सिम्टम्स के तौर पे। फिर कंफर्टेबल आप फील नहीं करते, नॉजिया जैसा आपको फील होता है, जैसे जी घबराता है या फिर आपको वॉमिट हो ऐसा आप फील करते हैं और अटेंशन आप नहीं पे कर पाते कि लाइक किसी कॉन्फ्रेंस में है आप या फिर किसी लेक्चर में है या फिर किसी काम को परफॉर्म करना है, अगर आपको ड्राइविंग भी करना है तो भी आप उसको अच्छे से ना कर पाए और कुछ कॉम्प्लिकेशंस और ज़्यादा बढ़ सकते हैं INSOMNIA के कारण। तो उसके रीज़न क्या है? बहुत सारे रीज़न से INSOMNIA मतलब कि अनिद्रा का प्रॉब्लम हो सकता है। तो सबसे पहला रीज़न है मेंटल हेल्थ, कि अगर आपकी मेंटल हेल्थ अच्छी नहीं है तो ये एक आपको प्रॉब्लम हो सकता है। जैसे कि आपकी लाइफ में जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस है, कि एक स्ट्रेस रिस्पॉन्सिबल बनता है INSOMNIA के लिए कि आप स्ट्रेस है, आपकी लाइफ में तनाव है, चिंता है कोई, तो आप जो है वो रात को अच्छे से नहीं सो पाते। सेकंड, एनजाइटी, कि जिसको हम चिंता कहते हैं कि कोई किसी भी चीज़ की आप फिक्र कर रहे हैं, कोई मसला है आपकी लाइफ में, कोई प्रॉब्लम है और उसके रिलेटेड आप बहुत ज़्यादा फिक्र करते हैं तो भी आपको नींद नहीं आएगी। फिर कोई पैनिक सिचुएशन से आपकी लाइफ के अंदर तो भी आपको सोने में जो है वो दिक्कत आती है। फोबिया है आपको तो भी आप रात को नहीं सो पाएंगे, ये भी एक रीज़न है। फिर जो पेशेंट डिप्रेशन के हैं वो भी रात को अच्छे से नहीं सो पाते और आपकी स्लीप हैबिट बहुत ही ख़राब है, मतलब कि आपको आपने ऐसी आपकी लाइफस्टाइल बना दी है कि आपको रात को लेट नाइट तक आप जागते हैं या फिर आप ऐसा काम करते हैं कि वो स्पेशली आपको उसके लिए रात को जागना पड़ता है और फिर आप दिन में सोते, तो उस तरह से भी आपका स्लीप साइकिल जो है वो डिस्टर्ब होता है और आपको INSOMNIA का प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरे भी कुछ रीजंस है, जैसे कि इंटेक ऑफ एक्सेसिव कैफीन, कि समझे कि रात को सोने का जो समय है कि 10 बजे के बाद या फिर 11 बजे के बाद आप सोते हैं या फिर 9 बजे सोते हैं, बट आप रात को समझो कि टी या कॉफ़ी लेते हैं तो उसके कारण क्या होता है कि आपकी नींद जो है वो ख़राब होगी, आप अच्छे से नहीं सो पाओगे। फिर कुछ मेडिकल कंडीशंस, जैसे हमने अभी बात की कि मेंटल हेल्थ रिलेटेड कोई मेडिकल कंडीशन है या फिर कोई दूसरी बीमारी मौजूद है आपके शरीर के अंदर तो भी आप अच्छे से नहीं सो पाएंगे। फिर आ, कोई बीमारी प्रेजेंट है शरीर के अंदर, कोई दवाई आप ले रहे हैं ऐसी, तो कुछ दवाइयों के भी ऐसे साइड इफ़ेक्ट होते हैं INSOMNIA। फिर आपकी स्लीप पैटर्न जो है वो बार बार चेंज हो रही है, कोई आप ट्रैवलिंग वगैरह करते हैं या फिर आप रात को जागते हैं लेट नाइट तक तो भी स्लीप पैटर्न आपकी चेंज हो सकती है। कोई ट्रैवल या फिर जो वर्क शेड्यूल की हमने जो बात की, या फिर इस तरह से आप रात को लेट तक मोबाइल यूज़ करते हैं या फिर पीसी लैपटॉप वगैरह आप यूज़ करते हैं रात को, तो उसकी स्क्रीन जो है वो आप बार बार देखते हैं तो उसके कारण क्या होता है कि आपकी स्लीप जो है वो डिस्टर्ब होती है, आप गहरी नींद जो है वो आपको नहीं आती और आपको INSOMNIA हो सकता है। तो उसकी TREATMENT की हम बात करें तो ट्रीटमेंट्स के लिए एक पहला ऑप्शन है कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी की, जिसके अंदर फीलिंग्स, बिहेवियर और थॉट्स वगैरह को एनालाइज करके जो है वो आपकी TREATMENT की जाती है कि स्पेशली मेंटल हेल्थ को सुधारा जाता है, कि जो एक मेडिटेशन की तरह भी हम उसको कह सकते हैं कि मेडिटेशन भी ज़रूरी है, योगा आप कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं। फिर MEDICINE के बारे में भी हम जानेंगे कि कैसे MEDICINE से आप आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, हर्बल्स और होम्योपैथी। तो Nind ko improve करने के लिए मैं यहाँ पर आपको एक बहुत ही अच्छी ऑडियो बुक सजेस्ट करना चाहूँगा, अपूर्वा लाहोटी की, कि जो improve sleep seven day course करके है। तो ये पूरी ऑडियो बुक आप KUKU FM पर सुन सकते हैं डिटेल में और उसको समझ भी सकते हैं। तो ये जो बुक है ऑडियो बुक की जो आप KUKU FM पर सुनेंगे उसके कुछ सात चैप्टर है। तो सात चैप्टर्स के बारे में आपको बता दूं कि एक पहला जो चैप्टर है वो sound sleep के रिलेटेड है, मतलब कि गहरी नींद के लिए आप क्या कर सकते हैं, क्या ज़रूरी है गहरी नींद के लिए, फिर शरीर को कैसे आराम दें और प्रतिक्रिया और नींद, तनाव से कैसे आप दूरी बनाएं, सकारात्मक सोच, बनिए एक गुड स्लीपर और sound sleep यानी कि गहरी नींद पाने के उपाय। तो ये पूरी ऑडियो बुक जो है वो आप सुन पाएंगे KUKU FM पर। तो KUKU FM के बारे में मैं आपको बता दूं कि एक ऑडियो लर्निंग प्लेटफॉर्म है कि बहुत सारी ऑडियो बुक्स और बायोग्राफीज आप हिंदी में सुन सकते हैं KUKU FM पर, कि जिसका एनुअल सब्सक्रिप्शन चार्ज होता है सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ पर। अभी जो ऑफ़र चल रही है होली के स्पेशल, तो उसमें आपको डिस्काउंट ऑफ़र मिल रही है और यहाँ पे आप Coupon code अप्लाई कर सकते हैं HOLI50। तो HOLI50 coupon code apply करने के बाद आपको जो है वो फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलता है और थ्री नाइन्टी नाइन के जगह आप जो है वो सिर्फ पे करते हैं वन नाइन्टी नाइन रुपीज़, वो भी एक साल का। तो ये ऑफ़र वैलिड है सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी मार्च तक। तो अभी डाउनलोड करें KUKU FM और ये ऑडियो बुक आप सुन सकते हैं और उसके अलावा भी बहुत सारी ऑडियो बुक्स एंड बायोग्राफीज आप हिंदी में जो है वो सुन सकते हैं। तो KUKU FM का जो रेटिंग है वो फोर पॉइंट फाइव स्टार जितना रेटिंग है। तो आप ये ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं Google Play Store as well as App Store पर से, और होली ऑफर का जो है डिस्काउंट ऑफर वो भी आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो अभी डाउनलोड करें ऐप KUKU FM. तब टॉपिक पे वापस आते हैं कि जो हम बात कर रहे थे कि INSOMNIA के TREATMENT की, तो जो cognitive behaviour therapy, meditation, yoga, तो अभी जो मैंने KUKU FM वाली जो बात की कि जो ऑडियो बुक है वो भी आप ज़रूर से सुने, उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा होगा कि जिससे भी आप आपका INSOMNIA का प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। फिर एक्सरसाइज है, MEDICINE, हर्बल और होम्योपैथी। तो पांच बेस्ट मेडिकेशंस की हम बात करें तो आप Melatonin यूज़ कर सकते हैं, Zolpidem करके है, Lorazepam है, हिमालय के टगारा टैबलेट से, आर फोर्टीन ड्रॉप से, एस पी एल के, तो ये सब पेशेंट्स यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हाँ, यहाँ पे मैं आपको कुछ एडवाइस दूँ एक्सपर्ट, तो अच्छी हेल्दी डाइट लेनी चाहिए आपको। फिर आपका स्ट्रेस लेवल आपकी लाइफ में जो है उसको रिड्यूस करें, एक्सरसाइज करें, वॉकिंग करें और साइकिलिंग करें। तो Melatonin की मैं यहाँ पे आपको बात करूँ सबसे पहले तो Melatonin क्या है, तो Melatonin एक हार्मोन है कि जो नींद के लिए ज़रूरी है, कि इसको एक स्लीप हार्मोन भी कहा जाता है और ये आपकी नाइट एंड डे साइकिल को मेंटेन करता है, रेगुलेट करता है और आपका स्लीप साइकिल भी मेंटेन करने में Melatonin हेल्प करता है। तो Melatonin जब अच्छे से सीक्रेट होता है तो आपको जो है वो अच्छे से गहरी नींद आती है और Melatonin का सिक्रेशन समझे कि आपके शरीर में कम हो जाता है तो आपकी नींद जो है वो कम हो जाती है या फिर आप जो है वो जागते हैं उसके बाद। तो Melatonin एक सप्लीमेंट्स के तौर पे जो है वो बनाया जाता है लैब के अंदर और इसका डोज रहता है तीन से लेकर आठ मिलीग्राम पर डे के हिसाब से और ये एक सेफ रहता है यूज़ करना because ये हार्मोन है, कोई ऐसा दूसरा केमिकल वगैरह नहीं है। तो उसके जो टैबलेट्स आती है यहाँ पे आप देखो थ्री मिलीग्राम्स के जो टैबलेट, तो अनकोटेड टैबलेट्स रहती है थ्री मिलीग्राम की Melatonin और ये जो है वो पेशेंट मेडिकल सुपरविजन में एक बार आप आपके डॉक्टर या फिर फिजिशियन को दिखाने के बाद ले सकते हैं। तो Melatonin के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स अगर कोई हाई डोज में ले लेता है तो काफ़ी लंबे समय तक उसको नींद आ सकती है, बट लॉन्ग टाइम यूज़ के लिए ये मेडिकेशन खासकर सेव की जा कही जाती है। कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट ही करेगी, जैसे कि सिर दर्द होगा आपको, स्लीपीनेस मतलब कि आपको नींद आती रहेगी, डिजीनेस जैसा फील करेंगे एंड कुछ केसेस में नोजिया वॉमिटिंग जैसा होता है। दूसरा ऑप्शन है Zolpidem का, कि जो एक सेडेटिव एंड हिप्नोटिक ड्रग है कि जो insomnia, anxiety disorder, mental health के लिए भी Zolpidem आपको हेल्प करती है, कि जिसका डोज रहता है और मैक्सिमम दस मिलीग्राम जितना रहता है पर डे की, आप पाँच एम जी की जो टैबलेट है वो दिन में दो बार जो है वो खा सकते हैं। पुरुषों के लिए भी हम बात करें तो दस एम जी पर डे और फीमेल के लिए पाँच एम जी पर डे जितना डोज जो है वो इनफ रहता है। Zolpidem के कुछ साइड इफेक्ट्स की हम बात करें तो उसके कारण ड्राउसीनेस, टायर्डनेस, थकान, सिर दर्द, डिजीनेस, लाइट हेडेडनेस मतलब कि हल्का सा सिर दर्द, अनस्टेडी वॉकिंग और डिफ़िकल्टी इन कीपिंग बैलेंस, मतलब कि कई बार आप कोई पर्सन ज़्यादा डोज में खा लेता है या फिर उसको डोज सूट नहीं करता तो उसको बैलेंस बनाए रखने में डिफ़िकल्टी होगी, चक्कर आ सकते हैं, ऐसे कुछ साइड इफेक्ट्स Zolpidem कर सकती है। फिर Zolpidem एंड Melatonin का कॉम्बिनेशन भी आता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कॉम्बिनेशन में Melatonin जो है वो यहाँ पे ज़ोलकैम टेन करके जो मेडिकेशन है उसमें तीन मिलीग्राम जितना है और दस एम जी जितना Zolpidem है कि ये टैबलेट दिन में एक बार पेशेंट खा सकता है अच्छी नींद के लिए।
तीसरा है Lorazepam कि जो एक एंटी एंजाइटी MEDICINE के तौर पे यूज़ की जा सकती है, anxiety disorder, trouble in sleeping, तो उसका डोज रहता है एक से लेकर छः milligram per day. Usually treatment lower dose से स्टार्ट की जाती है कि जिसके साइड इफेक्ट है वीकनेस, गला सूखना मतलब कि ड्राई माउथ, डायरिया या फिर चेंजेस इन एपेटाइट जैसे कुछ साइड इफेक्ट्स कर सकती है Lorazepam. चौथा एक हर्बल मेडिकेशंस का ऑप्शन है कि जो काफ़ी सेफ है, हिमालय टगारा टैबलेट, कि जो क्या करते हैं कि आपका जो ब्रेन का के अंदर एक जो केमिकल रिलीज़ होता है उसके साथ इंटरफेयर करके आपकी जो है वो नींद जो है वो अच्छी बनाने में ये हेल्प करता है हिमालय टगारा टैबलेट को। ये टैबलेट जो है वो दिन में दो टैबलेट पेशेंट खा सकता है, हर्बल सप्लीमेंट है और ये अच्छा रहता है, बेस्ट रहता है आपकी नींद के लिए। तो ये स्पेशली आपकी नींद को जो है वो प्रमोट करता है और काफ़ी अच्छा फॉर्मुलेशन जो है वो कहा जाता है हिमालय टगारा टैबलेट। पांचवें बात करूँ मैं तो आर फोर्टीन ड्रॉप्स की जो एक होम्योपैथिक ऑप्शन है नींद के लिए कि जिसको R fourteen nerve and sleep drops कहा जाता है। तो ये इसको जो क्या कर सकते हैं आपके दस से जिस, जिस दस से लेकर पंद्रह जितने ड्रॉप्स आप इवनिंग में ले ले सकते हैं पानी में डाल के कि जो आपकी अच्छी नींद के लिए आपको हेल्प करेगा। फिर एस बी एल का एक स्लीपेटाइट टैबलेट्स करके एक फॉर्मुलेशन आता है कि जो भी काफ़ी हेल्प करता है कि दो टैबलेट जो है वो दिन में चार बार पेशेंट ले सकते हैं कि जिससे उसकी नींद जो है वो काफ़ी अच्छी बन सकती है। तो लास्ट में मैं आपको बता दूं कि KUKU FM ऐप को आप ज़रूर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगी और सुने बहुत सारे audio group, audio books and biographies आप यहाँ पे जो है वो सुन सकते हैं कि जिसका एनुअल सब्सक्रिप्शन चार्ज पड़ेगा सिर्फ three ninety nine, but Holi offer के कारण आपको ये सिर्फ वन नाइन्टी नाइन के अंदर पड़ेगा और आपको Coupon code यूज़ करना है HOLI50। तो ये कोड आप अप्लाई करने के बाद आपका फिफ्टी परसेंट ऑफ हो जाएगा और आप जो है वो ये ऑफर का बेनिफिट ले सकते हैं ट्वेंटी मार्च तक। तो अभी डाउनलोड करें ऐप KUKU FM, लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। Good luck and all the best.